पानी बरने का ही रादा है आज हम फैसला करके जाएंगे एम डीजी को भार बुलाईए बल्ग और स्वीज के दर्मिया फ्यूज की तरह हूं मैं तुम्हारी परेशानी क्या है मुझे बताओ मैं जाकर मालकिन से बताता हूं मालिक और मजदूर के दर्मिया दलाल की कोई ज़रूत नहीं है अपने उकाद मेरे ना सीख चौकितार इन सब को बाहर निकाल दो कितने लोगों को निकालेंगे इतने सारे लोग हैं चलो चलो बैट चलो इस तरह शोर क्यों मचा रहे हैं पानी के लिए सब लोग तड़प रह हम लोग आप क्या मंस्तूरी करते हैं मैडम हमें पानी दिलवाईए तुम लोगों ने अपनी परिशानी मुझे बता दी उसे कैसे हलका ना है मैं सोचूंगी अब तुम लोग जाओ हलो पुलिस्टीशन हमने पानी मांगा और आपने हमारे लिए पानी मंगवा दिया सौच साल जीए मैडम आप ठेरो ये पानी तुम्हारे लिए नहीं है स्विमिंग पूल में भरने के लिए है पीने के पानी के लिए हम लोग तरह स्वाए हैं और आपो तैरने के लिए पानी चाहिए तुम लोगों को पीने के लिए पानी चाहिए ना, मैनेजर, हमारे स्विमिंग पूल से जो पानी निकाला है, उसे इनकी कॉलनी में भीजवा दो वावा, क्या नसीब पाया है, छोटी मालकिन और मालिक के नहायवे पानी पीने से छूट की बीमारी दूर हो जाती है और उसमें सितर के खुश्मू भी आती है अगर तुमें इतना ही नाज है तो दिन में सौ मरतमा उससे नहा लो, लेकिन ऐसी गलत बात हरगिज ना करना इससे हमारा क्या लेने देना है, टेंकरों को हमारे महले में कैसे ले जाना हमें मालूम है कितनी देर हो गई पुलिस को भीजने में, वो लोग आ रहे हैं या नहीं, वन्ना कमिशनर को फोन कर दूँगी ममी, इन गरीबों की शिकायत क्यों कर रही हो, I don't like it गरीबों को हमेशा अपनी मुठी में और जूती की नीचे दबा कर रखना चाहिए रखिए यह मिस्गाइडिंग मामी, I don't like it मामा जी, इससे कह दीजी कि रुपियों से प्यार करें, गरीबों से नहीं गरीबों से प्यार करने का मतलब है उपरवाले से प्यार करना, क्या का हम? मैंने भगवद गीता में पढ़ा था ए, ठीक मांगने वाले को बुला कर नौकिन दी, तो हक की बात करने लगे तुम लोग कह दीजी कि जब तक मैं ना कहूं किसी को ना बक्षे, सुनो, पोटा एक के तहट इन सब का पर्मिट खारिज करवा दू क्या, कहीं पोटा हम पर न लागो हो जाए, ज्यादा मत बोलिए, मामा जी आप अपना काम संभलिए, देखिए दरोगा साहब, माधूरी अभी तक उ मेरी बाद ठीक है जी, तुम्हारी अकल घास चरने गई है, अच्छा ये बताओ, तुम नहाई हो या नहीं, माधूरी, गुद मॉनिंग मॉम, गुद मॉनिंग त्यार, हरिया, मेरे लिए ब्रेट्टोस टॉमलेट लेयाओ, कमान, पास्ट, क्या है मॉम, वजन देख रहा ह वट, मॉम, हर हफ्ते वजन क्यों चेक करवाती है, पता नहीं ये वेंग मशीन किसने बनाई है, बनाई किसने मालूब नहीं, लेकिन खरीदने वाली तुम्हारी मम्मी है, ये लो आया जी, आईये जी, चड़कर दबाईये जी, कमान, ओफ, मॉम, अरे बाप, पिछले हफ् किलो की थी, इस हफ्ते साथ किलो की हो गई, वट, एक हफ्ते में एक किलो बढ़ गया, हर्या, इसका वजन बढ़ा तो जानते हो ना मैं तुम से सवाल करूँगी, आखिर खिला क्या रहो इसे तुम्हा, मैं जो खिलाता हूँ वही थोड़े ना ये खाती है, कॉलेज जाते वक्त आइस फ्रूटी खाती होंगी, और लोटते वक्त स्वीट खाती होंगी, ये सब खाने से वजन नहीं बढ़ेगा, तो क्या क्या बढ़ेगा, माधूरी की डाइट को लेकर केरलेस रहोगी, तो नौकरी से निकाल दूँगी, मैं तनहा कितने काम करूँ, वो तो सुब मैं चलता हूँ, खर्चे के लिए 200 रुपे दीजिए, 200 रुपे, बस में 50 रुपे ही तो लगते हैं, मामा जी, बलो मैटी, इसे 100 रुपे देकर भेज दीजिए, अच्छा, है रब, 100 रुपे ही दिये, 100 रुपे में क्या होगा, बाबरे, 1000 रुपे का नोट, सूप कैसे बन इसके लिए नसीब चाहिए, कभी कभी हजार लोगों के खीचने से भी नहीं हिलता तो पड़ोस वाले गाहों से क्यों नहीं बुला लेते, मैं खीचूंगा, अभी तो दूद के दांद भी नहीं टूटी और चले हैं नन्दी खीचने, हलो, मालो मैं शिव धनुष को राम ने इसी उम्र में तोड़ा था, मेरे दादा जी कहते हैं, तुम बाजुवट जा, मैं खीचता हूँ, क्यों भी मजाग कर रहे हो, नहीं, उस परमेश्वर का सकार कर रहा हूँ, उनके नन्दी को उनके पास लिजाओगा, हर हर महादेव, तुम कौनो मुझे नहीं मालो, लेकिन नई मूर्ती के प्रतिष्ठा करने के लिए पूरे गाउने जोर लगाया, तो भी अनन्दी नहीं हिले थे बेटा, बड़े किस्मत वाले हो, तुम्हारा नाम क्या है? असली नाम तो राम है जी, गाउं के लोग मुझे प्यार से रामू कहते हैं, मेरे दादाजी मुझे अगनी पुत्र कहते हैं, मुझे में आग थूड़ी ज्यादा है, अच्छा मैं चलता हूँ, ए छोगरे, देखने में तो भीम जैसे रखते हो, यहां क्यों है हो, काम की त खाने लाइक नहीं है, यह क्या है बाई, दो रुपए में पान नहीं आता है, किस टेट के हो तौम, खोल कोता का पान बेजता हूँ, लेकिन हूँ यहीं का, यहां काओकर क्या बगवास कर रहा है, इस राज्ये के गजीम शक्स ने, दो रुपए में एक किलो चावल देकर, भूकों की भूक मिटाई थी, उनका दिया हुआ खाना खाकर बात बिखाने वाला पान दो रुपए में नहीं आता, यह बात अगर उन्हें मालूम होई, तो वो खोद उपर से नीचे आकर, तुमारी इतनी पिटाई करेंगे, कि तुम्हें शेहर को छोड़ कर भग जाओग आकाउंस कुछ ठीख नहीं लग रहा मामा जी, यह तुमने क्या कह दिया, मैं तुम्हारी मा का सगा भाई हूँ, यानि की तुम्हारा मामा हूँ, रंग गाला है लेकिन फितरत काली नहीं है बेटी, अ, फर्षब्हेत्चिकना है, समबल के हाँ, नमस्ते मेडम, कॉन ही, न आपको मालूम है मुझे मालूम है लेकिन उसे तो नहीं मालूम ना रे सुनो तो अरे यह नस्ति का रहा है नस्ति का रहा है बचाओ मुझे बचाओ य데 यह यह तु है तादा जी माझी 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 अरे कहा किया रहा है बचाओ बचाओओक करे रहा ह्ककी कहान से और कुछल कर रहा इसको पहले बगाव हर यह है जय az मेरी और कुट्टों की जरा बंती नहीं है यह हाथ देखा यह मामूली हाथ नहीं है किसी को इस हाथ का जटका लगा तो दुनिया नजरा आजाएगी अब इस बिचारे कुट्टे पर क्या अपनी ताकत आजमाओं इसलिए जटका लगे तो मालूम होगा ना मुझे लगता है डर गया चोड़ दो मुझे कैसा डर मारो यह निहायती आयम अगर मार खाने को राजी है यह पैदायशी आशा है थोड़ा ढीला है ओह हो पैदायशी आदत है जो पजरंग बलीके अरे यह क्या हमारे मैनेजर को इसने परस्ट करों मैं क्या करूँ उसने खुद कहा तरम ने कलिए मुझा पानी का चीटा मार दीजे खुद भी उठ जाएगा क कि hij और कुरू यह क्या एक बोरी को चार लोग ले जाए यो गेहँ की बोरी है। यहां गेहों की जो पच्छरंबले मापरे किस चक्की काटा खाके जिस्म बनाया इतनी असानी से उठा लिया का रखना है चल आजा तुमने जैसा नौकर चाहा था वैसा नौकर मिल गिया रख लो काम ते रख लो त्युम्हें तंखा कितनी चाहिए को मम्मी कहती है इसी क्या हो गया कुछ नहीं जटका लग गया मैंने कहा था ना बाबुजी मेरे हाथों में करंड अभी मैंने पॉजिटिव लगा दिया है इसलिए इस तरह अकड़ गई है निगेटिव लगा दूंगा तो रिलीज हो जाही बागर देरी के निगेटिव लग इस बात तो कोई समझता ही नहीं यह मेरे बेटी है जल्दी शाटी जल्दी पैदाईश मैं ब्यूटी पाले जाकर दुपले हो गई लेकिन यह आईस्क्रीम पाले जाकर मोटी हो गई माम यह बात आप इस्टे क्यों कह रहे है इसे कर ज़रा भी तहजीब नहीं कौन है यह क हो मेरे पोते तुमसे कोई टकर ले नहीं सकता बात बात पर जय बजरंबली कहकर मारते हो यह अच्छी बात नहीं है पिर भी मैं अपनी आदत से मजबूर हूं सब मैं करूंगा चाहे काम जैसा भी हो मैं हसते गाते पूरा करूंगा मैं नाचना बजाना आता है नाचता भी हो क्यों आजमाना चाहती हो मुझे बड़ी आसा फोक्स आउं सिखाओगे किसलिए मैं कॉलेज में ड्रेस कॉंपटिशन में शरीक हो रही हूं यह उसी का लिबास है मैं और मेरे दोस्त एक घंटे से प्राक्टस कर रहे है दांस कुछा नाचता on गत्भानेगों कितना बड़ा कब जीत कर आई है अभी घंटाएद खेल दिया और तो घंटो मुझे तो ने नीं इसे आप ने जीता है जीताने वाले तो तुम ही हो इसलिए ये कप मेरा नहीं तुह हां हो हो दो हाट चोड़ो मालकिन पकडरने वाली आपकी बेटी है युलाने वाली आपकी बेटी चोड़ना भी आपकी को यह उपर से कुछ Uhm आपने क्या कहा है मेरी तरह असली सोने का है ना अरे सोने का नहीं सोने का पाणी चड़ाए गया है पानी अरे वही रे तुम्हारी मालकिन जैसे क्रीम पौडर लगाती है बिल्कुल ऐसे ही कि 24 घंटे हो गए सबान खोले तुम खुब्सूरत हो जबान हो मालूम है लेकिन कल तक मैं कुछ नहीं बोलूंगा समझ गए तो ठीक है हरिया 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 को हीर यह नहीं बुला सकते तुम्हारी फिगर की हिसाब से ऐसा बुलाना वाजिव नहीं होगा ले सिलेंडर पगड़ अब लोग सिलेंडर फटने से मरते हैं मैं तो इसके नीचे अदब के मर गया यह यहाँ आओ जी अभीया ऐगा कहिए क्या बात है वाप जीव जिम कि भॉड़ी नहीं है यह जिम की आ यह जीम nat Sunonds वी ! मझी और प्लब इंडेंच बंड देखो ना दोड़ी अब तो मंदर साव है और जाओ स्वाए JEFF यह आपको मालू है ना नमस्ते नमस्ते बैटो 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 अगर वो कुर्सी पर है तो मुझे कुर्सी नहीं चाहिए है अरे सरकार चलानी है या नहीं उनी से पूछ लो फिर से उसने फोन किया तो मुझे कनेक्शन मत देना हाँ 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 समझ गया न तो फरमाईए परमिश्टर राव जी क्या बात है कैसे आना हुआ मैं सिर्फ साथ में आया हूँ मेरी बीवी है क्या बात है कोई परिशानी परसो एक दावत में आपके बेटी को देखा था हमारी माधूरी और उसकी जुड़े खुम चमेगी उसकी बारे में आपसे कुछ बात करनी थी मेरा बेटा आपको पसंद अच्छी बात है लेकिन आपकी बेटी को मेरा बेटा पसंद करता है ना हाँ आपको बिल्कुल शक नहीं होना चाहिए हमारी बेटी को अगर भेज़ेंगे तो मिस हिंडिया में आववल आएगी आपका एक पावा प्रजक्ट पेंडिंग में है यही असली वज़े है मैं सूरत नहीं देखता सीरत देखता हूं पीने के लिए पानी मांगा तो कामगारों की कार खाने में पिटाई करवा दी इसलिए अब वो स्ट्राइक कर रहे हैं ना यही सोच रहे हैं कि इन्हें कैसे मालूम हुआ सिया सद्दा अपनी सिहत से पहले बगल वाले की सिहत कैसी है यह वो देखता है अपना वैल बगल वाले के वैल से कितना कट हुआ यह जान लेता है एक बात सुनी होगी शिव की तीन आके हैं तो हमारी तीन हजार है भाई उस रहे कार खाने की बाद तो बाद में पहले जो कार खाना है उसे बचा लिजे मौतर मा यानी मेरी बीवी ने जो पावर प्रजेक्ट का जिक्र किया उसे छोड़ दे उपर वाला इंसान को 100 साल की उम्र देता है तो वोटर हमें 5 साल की ही उम्र देते हैं अब इस प्रजेक्ट के लिए हजारों लोग कतार में खड़े हैं मगर हमारी बेटी की शादी की बात इस वक्त मेरे बेटे की बोली 25 करोड की है आप अपनी सारी जाड़ा बेजोगे तो भी यह नाराज की कार खाने के कामगानों को दिखाईएगा जाइए कि अब लुद्रेश्वरी कि अब ने शरी अब भाणुर्य क्यों धुक्तपकल आप लाइँ घ्लक रही है हो फश्क्ति गजलो नजदींग जाका देखते हैं क्या टमाशा है चलो हम भी कुछ करते हैं पुलिस से खौफ नहीं है तुझे लाठी पकड़ेगा खौफ हमारे घर की कुटिया भी खौफ का नाम नहीं जानती नहीं छोड़ों के तो लाठी तोड़ती तुझे तो रहने दीजिए नहीं तो बेल्ट तूट जाएगा आपका यह है हमारी ताकत जनाब जब गरीबों को गिरफ़तार करने में हमारे लोग इतना जोश दिखा रहे हैं अगर गोली चली तो जब बचरंग बली बोल देंगे फिर सोच लिजे क्या होगा जनाब मैं इन लोगों से बात कर लेता हूँ मुझे एक मौका दीजिए ठीक है मैं अभी आपी की तरह एक मजदूर हूँ अभी-अभी काम पर लगाऊं अगर मुझे एक मौका मिला तो आपका मामला मालकीन से बात करके हल करा दूँगे मालकीन जी पानी की परिशानी को लेकर ये लोग जेल तक हो आये हैं थोड़ी देर और खामुश रहेंगी तो पुलिस वाले फाइरिंग चुरू कर देंगे फर्ष कीजिए अगर दो-तीन मर गए तो कल सुबह ओपोजिशन वाले असेमली में हंगामा कर देंगे बस तब तो आपका कार खाना बंद ये आपको अच्छा लगेगा ये बात नहीं है मेरे पास काम करने वाले मुझ पर ही हमला कर रहे हैं ओफो रहम कीजिएगा तो पैर पकड़ेंगे यही तो इन गरीबों की फित्रत है एक बात और मैं आपको बताऊँ गरीब लोग गेन की तरह होते हैं इस तरह आपके हाथ में रखेंगी तो मुलायम रहेंगे जमी पर पटक कर मारेंगी तो उचलकर सर पर गिर पड़ेंगे ठीक है तो क्या करूँ बताओ ये लोग आखिर क्या मांग रहें नौकरी और जिस दिन काम करते हैं उस दिन की तनक्वा कह दीजिए कि नौकरी मिलेगी मगर वो लोग माने तब ना आप हाँ तो कहिए बाईयो मैडम जे आप से कुछ कहना चाहती है आप लोग गौर से सुन आधा पेट भर दीजिए बस आधे घंटे तक जिन्दाबाद बोते रहेंगे और बोलो जोर से बोलो और साथ में कह दीजिए सारे केस माफ करवा देंगी तुम लोगों के सारे केस भी माफ हो जाएंगे देवी चामुंडेशरी जीगी और हाँ साथ में पीने का पानी भी जाएगा मेडम जी जिनाबाद जबान फिसल गई तुमारी भी दे दूंगी कह दिजी देखें से आपकी कॉलनी में पानी भी आ जाएगा देखो तुम घलती कर रहे हो और कुछ मत कहिए एक दिन भी उस तरह जिंदाबाद के नारे लगवाएं मेरा रंग काला है लेकिन मे देखें तो कैसे तरड़क यह थैए तेरी पतलीकमर तेरी तेरी ची नजर में है उन्हें कम से कम छे मैने तक रेस्ट करने के जरौत है नैं नीं काफी हूंगे उन्हें अस्पताल में दाखिल करा ना हमतलब इसी भाण वें मैं किसी से कम नहीं हूं साला न 32 रुबत अन्गौ लेता हूँ मैं मैडम की कमर तीन मिर्ट में ठीक कर दूंगा मैं यहलो का करना आप जर्यों कोई अंदर का काम करने लिए और वालों NEdrum चाहिए आप यही रही है ना । यह क्या करने वाला है…. मुझे सताय है मत। खामुशी से लट्टी है या नहीं आरापती है अहां जो पचरंग बली की हमारे शादी हुए बिस्तान हो गए देखिन एसी चीक नहीं सुनी थी ऐसे क्यों चिला रही है चलो देखते हैं मालकेन अब उठीए नीचे उत्रीए अब दुरुस्त हो गई है मालकेन अब जुकिए जुकिए आब उठीए पिर से उठीए अब सब ठीव हो गया है अब जाकर उस दर्वाजे पर लाग मारिये मारिये ना ना Сब्सुर्णाणादार एज कोड़केन अब कैसे हैं गया दर्द गया है यह बईजण बली का कमाल रामु हम थी तुमारी प्रमोशन पक्की मालकेन तुमारे मैं यह ने क्या जुल्म किया है प्रमोशन यानी लॉक्री से तेरक्या पना रही हूं अच्छा मैं बड़ा हो तो बड़ा हो गया है नजाने में कब बड़ा होगा अग्रे जनम में कोशिश करना इसलिए तो मुझे गुस्सा आता है जल्दी से नाश्ता तयार करो वरना मेंड़ा गुस्सा आजाएगा रामू इतने सालों से जो दर्द था तुमने दुरुस्त कर दिया यह लूग पांस रुपे रख तो दादाजी ऐसे क्यों चीख रहे हो आपने पैसे दिये तो दादा की यादा गई अगर आप इजयसे देंगी तो मैं जाकर दादाजी के हाथ में यह पांस रुपे का नोट रख कर जैसे जट से जाओंगा वैसे फट से वापस आभी जाओंगा जाए पचरंग बली की बड़ी मुश्किल से यह पांस रुपे मिले हैं जल्दी से जाकर जल्दी से वापस आपड़ी मेरी मौम बड़ी कंजूस है उस कमर दर्द की खातिर आज तक लाखों रुपे खर्च कर चुकी है लेकिन तुमें सिर्फ पांच सो रुपे दिये यह पांच हजार लो अपने दादा जी को दे देना अरे बापरे आपके जिस्म में ही नहीं आपके हाथों में भी इंटर्सिटी सिधा ठीक है मैं बोल दूँगा है रामू आ रहा है नहीं तो कुछ अफसर आ रहे है इंसपेक्शन के लिए आपने रामू कहो मैंने सुना सूर लिया तो फिर पूछ क्यों रही है वो वापही में आ रहा है अरे अरे कहां चलिए नाप देवता को खबर देने शिव शंबू शिव शंबू ये क्या साप से बात कर रही हो साप मत कहिए आखे चली जाएंगी नागेंदर देव हैं मेरे दोस्त मैंने प्यार से शिव शंबू कहती हूँ चल शिव शंबू कुछ बोलते क्यों नहीं उठे भी हो या नहीं तुमसे धेर सारी बाते करनी है ए शिव शंबू आज मेरा राम आ रहा है मालूम है आते ही उससे बता दूँगी कि मुझे उससे महबत है क्योरी क्या बताने वाली है मेरे और शिव शंबू के दर्मिया हजारों बाते होती है सब तुमें क्यों बताओ तुम अपना काम देखो ये अंडा शिव शंबू को दे देती है अंडा फोड कर डालो नहीं तो शिव शंबू को चोट लग जाएगी लाख लाख शुक्र है वरना आमलेट बनाने को कहती आमलेट भी बनाओगी तो पीला वाला मट डालना उसमें चर्बी के वज़े से दिल का दौरा पड़ सकता है यह कैसा दिवानापन है लेकिन शहर में रहने वाला तेरा रामू गाउं में रहने वाली तुछ से शादी करेगा क्या शिव शंबू यह रामू के बारे में कुछ कह रही है चलो डसो डसो बापरे बख्षते लड़की तेरा रामू तुछ से शादी करेगा सुनाना शुरूत किया क्या देख रही हो बैन गाड़ी तो आ गई पर रामू क्यों नहीं आ तो गया लेकिन तुम्हें देख के डब्बे के उस तरफ ते भाग गया उसकी यह मज़ा बच गया आ गी एं लेकिन मुझसे पहले वो कैसे आ सकती है अरे बापरे इसकी मुझे देकर हसने की उमर तो नहीं है इसके हासी इसकी हासी में कोई फर्क तो नहीं है, लगा मुझे में कोई फर्क है, दाई और पीछे की और सब कुछ तो दुरुस्त है, फिर क्यों होसरी थी, अरे बापने, रामो, अरे मुझसे पहले तू यहां कैसे आजिर होगी, इस काव में तुम्हें एक रास्ता मालूम ह तो मुझे 15 अच्छा यह बता तू टोकरी के नीचे क्यों घुसी तुझे अपने जाल में फासने के लिए थूड़ी देर अगर हम दूनों इस तरह टोकरी के नीचे रहेंगे तो मालो में क्या होगा हलो सिगरेट पिना छोड़ कर आप मुझे कार की चाबी देंगे तू कार ड्राइवर नहीं लगता तो क्या घर का दामात लगता हूं मैं इतना लालत ना कर यह ले चाबी तेरे पास ड्राइविंग लाइसेंस तो है ना राशन कार भी है कव तो दिखा दो रास्ते में किसी न आखिड़ लगा लो सेफटी के लिए लगाना या लवबोर्ट लगाना यह मुझे अच्छे से मालूम है जो टी मालकिन आ रही है तू साइडी जा चले जा अब जैनो चल्दी चा आ हईए मालकिन आईए चोटी मालकिन पीछे बैठिढ ना खामोश मुझे मालूम है कहां प के लिए मेरे लिए नहीं चलो जल दिया है यह में कहां पास किया भगवान मैडम मैडम आराम से चोड़ी मैडम अरे आराम से चड़ाइए मैडम अरे चोड़ी मालगी अब इस तरफ आजाएए आए जल्दी जल्दी इसे हाथसा नहीं कहते हैं तुझे गाड़ी के नीचे कुचल कर जाओंगा तो वो हाथसा कह लाएगा समझ का है सुनिए जनाब गाड़ी वो नहीं चला रहा था मैं चला रही थी विजय चामुन डेश्वरी की बेटी माधुरी इंडस्रीज ओ आइसी तुम हो तुम्हें पह आई आउफर को कभी नहीं ठुकलाते क्या बक रहे हो इन दोनों उग्लियों में से किसी एको पकड़ा यह बढ़िया है माई गाड़ यह उपकरता तो तेरी पिटाई करनी पड़ती और अगर यह उपकरता तो माधुरी को चुम्मा देना पड़ता बेबी आइकांट कमाण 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 हेलो ब्रदर इन दोनों उग्लियों में से एक को पगड़ मैं बता दाओं मैंने पगड़ी थी ना अब तुम पगड़ो कुछ नहीं होगा पकड़ो बाही पकड़ो ओ माई गाड़ इस उग्ली को पगड़ते तो इसे किस करने की इजासत दे देता इस उ चलिए शोड़ी माल के में देखिये ये सब घर पर मत बताईएगा ठीक है खून निकल रहा है एक मेंटर को तुम मिनिस्टर के बेटियों यही जान कर भी उसने तुम पर हाथ उठाया क्यों तुम क्या चाहते हो उसका कतल करवादू नहीं डैड उससे मेरे कदमों में गिरकर माफिय मांगनी होगी नहीं अब पहाड की बात कर रहा हो और तुम पत्थर की कोई जता रहे हो इतना ही नहीं चामोंडेश्वरी जी की बेटी माधूरी के साथ मेरी शादी भी करवानी होगी वो हमारे दर्जे की नहीं है माधूरी की खुबसूरती औल इडिया लेवल की है डैड सुनिए यह हमारा एकलाउता बेटा है इसकी बात मान क्यों ने लेते ठीक है उसके लिए एक सीड़ी क्या सौ सीड़िया भी नीचे उतरनी पड़े उस विजय चामू नेश्वरी से मैं हाथ मिलाऊंगा ओए निकल बाहर क्यों सर पहले धारने चल फिर बताता हूँ रामो को क्यों ले जा रहे हैं तुम दखल मत दो चाहो तो अपनी मम्मी से बात कर लो हालो मॉम मैं मादुरी पुलिस रामो को गिरफतार करके ले जा रहे हैं पुझे सब मालूम है मिनिस्टर ने फोन करके बताया था मैंने कहा आपको जू ठीक लगता है वाप कर ये तुम आटो करके घर आचाओ मॉम आइड लाइक दिस मैं पुलिस टेशन जा रहे हूं माद समागी ताकत भी इशा है सर इसकी खबार हम ले लेंगे अब जाईए इस बदमाश का सर जुगा कर मेरे बेटे के कदमों में रख दो वो देखकर मैं चला जाऊंगा मेरा सर जुगाने की कोशिश की तो यहां सब के सर कलम हो जाएंगे मैं खाना खाकर नहीं जीता हूं पू इसके डिसकुशन से ज़्यादा एक्शन पसंद है पहले उसका सर रख रहां। युग कर र करने अा र पर लिवादिर झाल प्रामाँ Alem रए न कुड़ा फफ लवाँ लइ उब कर दो वला में रही खला विरácuti सलाखों के पीछे से बात करने वाला नहीं हो, अब मुलाकात अदालत में ही होगी जनाबी अदालत की बात कर रहे है, कोई परिशानी तो नहीं होगी न माधूरी माधूरी आ गई डैड तो तुम ही हो इसके बाप, रामो को छोड़ने के लिए का माधूरी, जानती हो किससे मुखातिब हो, मौब, रामो को छोड़ने के लिए कहिए आप क्या देख रहे हैं, इससे समझाईए न डैटी ही नहीं, उपर वाला कहेगा तो भी नहीं सुनूगी कल तक आप दोनों की तो बनती ही नहीं थी एक गरीब की जिन्दिकी से खिलवार करने के लिए आप दोनोंने हाथ मिला लिया, I don't like it इंस्पेक्टर, इसे ठोल दीजिए उसने एक्सिडेंट किया था, इसलिए गिरफ़तार किया है न तो वो एक्सिडेंट मैंने किया था, मुझे गिरफ़तार कीजिए मेरे पास तो लाइसंस भी नहीं था, फिर भी मैंने गाड़ी चलाई, मुझे गिरफ़तार कीजिए उस लड़के ने मुझे किस करने की कोशिश की, तो रामु ने उसे मारा, इसकी वज़ा है मैं हूँ मुझे गिरफ़तार कीजिए उसे अदालत इस वज़े से नहीं ले जा रहे थे हम, यहाँ देखिए, देखिए उसने क्या किया, मुझे, यानि हम पुलिस वालों को मारा इसलिए मैंने भी पुलिस को मारा है, गिरफ़तार कीजिए, क्यों, एक को मारना काफी नहीं था चाबी दो जल्दी दो माधूरी, मेरी बास सुनो, मॉम, डॉन्ट टच मी हम दोनों को ले जाकर अदालत में खड़ा कर दो, जो कुछ भी हुआ है, अब मैं वहीं जाकर बताऊंगी मिनिस्टर साब, बाहर पत्रकार इंतजार कर रहे हैं, हकिकत मालूम हुआ तो आपका होदा और हमारी इस्दत चली जाएगी क्यों जनाब, क्या हुआ मामूली केस है, चामुल डेश्वरी के ड्राइवर ने हमारी गाड़ी से ठककर मार दी मेरा बेटा रिपोर्ट करने जा रहा था, बस इतने सी बात है, उसे वापस ले जा रहा है नहीं जनाब, आपको छुपा रहे हैं जी, छुपाया कल चामुल डेश्वरी जी के पाव प्रोजेक्ट का शुभारम है मैं ही करूँगा वहां मुलाकाद होगी कar दो, आं यहां से परविश्वर राव जी नमस्ते वेहन जी, आ नमस्ते नमस्ते कर दो कर दो कर दो कि यह दो हीटों के दर्मियान लगाए गए सीमेंट नहीं है हमारे खांदानों के बुनियाद मजबूतों इसलिए कॉंक्रीट है शुक्रिया भाई साब और सुनिए परसों मेरी बेटी की शादी है आप सब लोग आ रहे हैं उस ड्राइवर को भी लिया आईएगा वो क्यों वो जब मेरे बेटे के पैर पकड़ेगा वो नजारा में अपने आखों से देखना चाहता हुआ हम लोग मिनिस्टर साहब के घर शादी में चाह रहे हैं कोई भी ओची हरकत मत करना हमारे स्टेटस के मोताबिक ही रहना शादी किसी की भी हो मंगल सूतर ही पहनाते हैं न यह एक्स्ट्रा ही मुझे अच्छा नहीं लगता रामू गाड़ी रोको गाड़ी क्यों रोक दी मुझे नारियल पानी पीना है पहले ही काफी देर हो चुकी है और उपर से तुमारी यह नखरे रामू तुम जाकर ले आओ तुम क्यों उतार रही हो एक मिनिट मॉम कोई बात नहीं जाने दो हम दोनों थोड़ा एश कर लेंगे यह क्या नहीं हरकत है आपकी नहीं हरकत वरकत कुछ नहीं सोचा थोड़ा चांस लेलू बस मॉसी बड़ा साइक नारियल देना यह क्या जब चाहे जिसी चाहे यह क्या जटके से काटा है पानी फवारे की तरब बहार निकला आया इसलिए तरह मुझे पसंद है एक और चाहिए यह नहीं करना खाना चाहिए लेकिने से कैसे खाएंगे चाकू तो नहीं है उपर वाले ने इंसान को जब 32 दाद दिये है तो चाकू की क्या जूरत है लाइए चीची उसका जूटा क्यों खा रही हो बहुत नीचा है मॉम स्टुपिड उसका जूटा है सॉ स्वीट सही मैं क्या मुझे भी थोड़ा दो बस देखीजिए छोटे लोगों की छोटी हरकते बैठिये गाड़ी में तुम भी मुझे ये गन्ने छिलके खिलाओ ना गन्ने का अब क्या हो गया लगता ट्राफिक जैम हो गया अज के लिए पस इतना ही कल सुबह अफसरों की महरबानी होगी तब ही गाड़ी आगे बढ़ेंगी लेकिन सारी राग कहां बिताएंगे लारी कि रीचे थोड़ी जगे होगे सरा देखते हैं आप जाकर सोचाहिए हारेंवी गेस्टाउस है हारेंवी गेस्टाउस यानि की सरकार का है सरकार का यानि हमारा चलिए आज राट वहीं बिताते हैं कि छोटी मार्किंज समझ के चलिएगा कहीं फीसर के गीर ना चाहिएगा आए हाट छड़ो माधुरी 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 इस जंगल में जंगली जानवर भी होंगे ना नहीं यार हीरो हिरों हाथों में हाठ डलका सहर करते हैं बकवास की बात करा चुक रहा है चलिए राजन की तरह क्यों चीख रहा है सोते वे जानवर भी उठकर हम पर हमला कर देंगे मेरी बात सुन हम लोग यहां एक गंटे बैठते हैं फिर जाकर कहा देंगे कोई नहीं मिला ना मालूम क्यों मुझे डर लग रहा है मैं हूँ ना तुम्हारे लिए तो मैं डर रहा हूँ अब शुप भी करो तुम्हें बात बटाओं क्या मैं जानवुष्कर फिचली थी वाकई हां अधादो अरे चीको मत चोटी मालकिन अपनी माल को सताने का क्या यही तरीका है कहा आगर फस गया क्या कर रहा हूं लकडिया एकठी कर रहा हूं जंगल में आग लगाने से जानवर करीब नहीं आते इसलिए जानवर से ख्याल आया इस वाक्त मेरी माम क्या कर रही होंगी जल रही होंगी जंगल में जनली जानवर है, इसकी भी तख्ती लगी है तुय क्या करूं, तुम हमेशाँ पेसों की बात करती हो जो उपर वाले को एक लाख रोपे दे तो सब ठीक हो जएगा आप ऐसा ही कहेंगे इसलिए मिनिस्टर साप पो रापता कर रही तिंग मदद के लिए वो लाइन पर नहीं मिल रहे हैं सेल भी काम नहीं कर रहा दिमार तो दुरूस था ना सुबह बस पकड़ के निकल जाएंगे माधुरी को छोड़ कर कैसे जाएंगे आप लोग इतना क्यो अरे खालो पान बनारस वाला दे दूंगा मैं बड़े करों है ये इसको कहीं तो देखा है मैंने पहले जिन्दा भी है या दोनों मिलकर यही पर मर गये चलो देखता हूं अरे उठो उठो वरना मैं तुम्हें पान से मारूंगा अरे तुम जिन्दा हो ठीक है तुम दोनों देखने से तो शेहरी मालूम होते हो अच्छा मला शेहर छोड़कर जंगल में क्यों आगए वो क्या हुआ कि रात अहां बोलो मत मैं सब समझ गया तुम दोनों भाग क्या अरे रास्तों से वाकिफ हो अरे तुम जंगल के रास्तों की बात कर रहे हो मैं तो इस जंगल का शेहर्णशा हूँ अजीव इंसान है जरा रास्ता दिखाओगे तुम्हें अंग्रिजी आदी माधूर अभी तक नहीं आई मुरत का वक्त निकला जा रहा है मिनिस्टर के घ कहां चली गई थी तो शुक्र है आ गए अरे वो लोग नहीं मैं बताता हूँ क्या हुआ अरे कुछ हुआ नहीं वो जंगल में बेहोश पड़े थे कौन हो तुम लोग अरे यह चोड़िये पान बेचता हूँ यह बताईए आपकी बेटी है क्या हां और यह आपके दामाद है खामुश हमारा नौकर है है गबरू जवान है जब मैं रात को एक क्वाटर चढ़ा कर सो गया सुबह उठकर देखा तो पहली रात की दरा दोलों हाथ में हाट डालके पैरों पे पैर डालके दोनों लिपटे हुए सो रहते सही कहा की नहीं बताओ और इसके बात जो होना शुकून हासिल नहीं होता है यह लोग कहा है शुक को जाके बताओंगा आप यह लोग अब दी कोटना वाले हो प्रेलिया है रखने हैं यह क्या बहन इतना परिशान कर दिया कल सुवहीं निकलने वाली थी ना फिर क्या हुआ सच बताएं या फिर हम जूट बताएं तुम पुली स्टेशन में और अदालत में हकीकती बताते हो ना फिर शादी के मंदम पे जूट के बोलोगे बो चलिए चाहे वो बताएं या मैं उसमें छुपाने वाली क्या बात है नास्ते में एक पुल टूटा और ट्रैफिक जाम हो क्या बताएं गा अरे वही जंगल में मंगल था हाथो में हाथ पैरो में पैर लिफ्टे हुए थे अगर कुछ नहीं बताएं गा तो अरे नहीं बताऊंगा ता बुरा बान याएंगे लोगे तो हम भी फील करेंगे ना तेरी बात अलागे भाई जा के एक पैग और मार ले खांगे एक्सक्षब में पानी गिरने जए क्यों रहा है याण थे पानी किरने से जैसे बेखिर खड़ी जाती है अब तु मंग रहे सी में बोलो कि तू इसे क्या समझ में याएगा अरे मैं हिंदी में बताता हूं बोलो बाबू आब बू अएंडस्टाइं सर you want to get me a coconut is that all so that you can mix it with some gin and swallow it with your dirty little mouth in spite of this auspicious occasion क्यों हो बाबू खामोश क्यों हो गए मुझे अंग्रेजी आती है या नहीं ये बड़ी बात नहीं है सामने वाले की कुवच जान कर ही अलफास निकालना बड़ी बात होती है देखो डिगरी हासिल करके भी नौफरी नहीं मिली इसलिए सरकार से पंगा लेने वाला हूँ मुझसे पंगा मतले ना I respect dignity of labor not ministerial power अब ही मैंने जो moral pack तुम्हें दिया है उससे ना शचड़ गया होगा coconut की कोई ज़रूरत नहीं है बाई आप लोग रात को कहा थे मुझसे पूछे मैं बताता हूँ अरे बोल दे दीजिए ना अरे कोटा पूरा हो गया का मैं और लेकर देता हूँ मेरे साचल तुझे कितनी दफे कहा तुछ मत बता ना कैसे नहीं बताऊंगा हाथों में हाथ डाल कर पैरों पे पैर डाल कर जंगल में तुझे यह दारू कहां से मिली रामी ने से आकिकत बाहर आती है हाथों में हाथ डाल कर पैरों अधर कहां जा रहा है जा बाहर जा बाहर निकल बाहर है रामू चल कोटनिक लेकर आप जाना इसी तरह उसे चिढ़ाया था ना तब मार खाए थी अगर दुबारा उसे चिढ़ाया तो मंडप में ही मारेगा संभल कर रहना हलो जान बूज कर तुझे क्यों बुलवाय था मालू मैं तुम भला मुझे क्यों बुलवाओगे गाड़ी चलाने के लिए हमारे साब जी हमें हर माहा की तनकवा देते हैं इसलिए गाड़ी लेकर आ गिया मेरे बदन पर जो कपड़े हैं भई नहीं मेरे दिमाग में भी कीमती चीज है आकिर तुझे को बुलवाय था अब बताता हूँ अकिकत कहूं या फिर जूट कहूं बोल जूट बोलना असेम्बली में बैटने वाले आप जैसों की फित्रत है हाकिका दुगलवाना बाहर घूमने वाले हमारे जैसे नौजवानों की आदत अच्छा पुलिस स्टेशन में जब तुम हावालात में थे तो माधुरी अंदर क्यों आई थी ये ना समझने वाला ना समझ नहीं हूँ मैं मैंने अ-अ नहीं पढ़ा देश की सियासत को पढ़ा है हाँ अब मैं मेरे बेटे और माधुरी की शादी की बात का एलान करूँगा तब तुम्हारी शकल देखना चाहता हूँ मेरे बेटे के पैर पकड़ने के लिए जब कहा था तो तुम्हारे उस रोश के होश उरते दे गलती से भी अगर मेरे तीसरी आख खुल गई न तो तुम राख हो जाओगे है हाँ प्यारे भाईयों और बहनों आप सब लोग सिर्थ यहां आशिर्वात देने आये दोस्ती नहीं है आप सब लोग मेरे वोटर्स है मेरी बेहतरी चाहने वाली है इसलिए अपनी बेटी की शादी यहां कर रहा हूँ इस खास मौके पर मश्रूर इंडस्टलिस विजया चामुदेच्वरी जी की इकलोती बेटी मादुरी की मेरे बेटे चिरंजीव अशोक कुमार के साथ बहुत जल्द ही शादी करवाने वाला हूँ यह मैं आपको बता रहा हूँ दो दिन घर पर नहीं थी तो सब डिस्की ब्लून बुल गए क्या वो क्या है न मलकिण जिस कलर की साड़ी पहनती हूं उसी कलर का मैचिंग बलाउज पहनती हो तुम्हें मालूम है ना पिर इस साड़ी का मैचिंग बलाउज कहा गया बोलो, डाड, मॉम की साड़ी का मैचिंग ब्लाउस नहीं है, तो इतना हंगामा कर रही है, सुबा पहन कर, शाम को जो साड़ी उतार देती है, उसे जितनी एहमियत देती है, मेरी सिंदगी का हमसब चुनने में भी वो उसे, क्या उतनी ही एहमियत देंगी डाडी, मुझसे क्या है चाने बगर, सब के सामने मेरी शादे की बात का एलान क्यों कर दिया, दिल के हैसासों को तुम्हारी मा नहीं समझी की बेटी, उम्हारी मा को तो सिर्फ जेवर, घर, गाडी, शेयर, किटी पार्टी चाहिए, माधुरी, माधुरी, कितनी नसीब वाली हो तुम, सीध जब होती हो तो घर में खोशियां आता है, लेकिन मेटल डिटेक्टर रखने की नौबात आ गई है हमारे घर में, वैसे तो शादी में शहनाईयां ही बचती है, लेकिन यहां तो साइरन और स्लोगन का शोर है, मैं अपनी बेटी को प्यार से रुखसत करना चाहता था, लेक जबांद बंद रखिए, इस अलफास को हमेशा याद रखोंगा, ये क्या छोटी मालकेन, हमेशा ज़रने की तरह खिलकी लाती रहती हो, आज समंदर की तरह संजीदा होगे, मुझे एक लड़के से महाब प्याइब, जटका मोद दीजे, नहीं तो किसी को टकर मार दूगा गाड़ी रोको, मजाग कर रहा था मालकेन, मैं मजाग नहीं कर रहे, मंदर जाना है गाड़ी रोको आरती के वक्त आये है, आरती ले लीजे एक मिनिट पंडिची, रामू, ये हार मुझे पहनाओ रे बापरे, ये क्या आप तो पूरी कहानी ही बदल रही है देखिए जी, फुटबॉल खेल सकते हैं, गुली डंडा कबड़ी खेल सकती है लेकिन आप किसी गरीब की जिंदगी से नहीं खेल सकती, कभी नहीं मैं खेल नहीं रही हूँ, हकीकत कह रही हूँ मैंने महबबत किये सिर्फ तुमसे और अगर मैं शादी भी करूँगी, तो सिर्फ तुमसे सिंदी की भर तुम्हारा साथ दूँगी मैं ये आरती बुचने से पहले हमें हार बदलने होंगे नहीं तो क्या करूँगी मुझे भी नहीं मालूम लड़की इतनी हिम्मत करके कह रही है तो तुम क्या सोच रहे हो, पहना दो अगर यहां शादी हो गई तो समझ लो गवाही देने के लिए आप आएगे ना आपके भगवान आकरी दफे पूछ रही हूँ हार पहना रहे हो या नहीं आरे वो क्या है की, चोटी मालकिन, चोटी मालकिन, चोटी मालकिन, चोटी मालकिन, दर्वासा खोलिये, खोलिये दर्वासा, चोटी मालकिन, चोटी मालकिन, नीचे उत्रिये, नहीं उत्रोंगी, मेरी बात मान कर पहले नीचे उत्रिये न, अरे जब से तुझे देखा है द दिल दीवाना हो गया है तुझे देख देखकर तंग आ गया हूँ टीवी पर भी तेरे भाईयों का प्रोग्राम आ रहा है इदर दे जब से तुझे देखा है मैं यहां से कूद कर मर जाऊंगी अरे इसने टीवी पर एंकरिंग अपसर शुरू कर दी अरे मेरा वोट खुदकूशी नहीं कर सकता अगले चुनाव तक अपने वोट दो खूदने नहीं दूँगा बेचा नहीं मैं अभी कूद जाऊंगी सरकार ने तुम्हारा क्या बिगा तो इंकार क्यों कर रहा है क्यों भाई शादी करने में परेशन ही मैं कैसे शादी करूँ मैं कूद नहीं पेटी नहीं करें शादी करें ठीक है मैं शादी करूंगा नीचे उतरो दो हाल देकर आओ लोगों की गवाई बना कर मैं इनकी शादी करा देता हूँ जूते से मारूंगी तुम कौन हो सरकारी एजेंट इसकी मा हूँ एक ड्राइवर मेरी बेटी को धोका देकर शादी करना चाहता है और आप लोग उसकी हिमायत कर रहे हैं मैंने अगर शादी नहीं की तो आपकी बेटी मर जाएगी तेरे लिए माधूरी मरने के लिए तयार है तू माधूरी के लिए मर सकता है माधूरी के लिए जान भी देने के लिए तयार हूँ इंस्पेक्टर मेरी बेटी के लिए ये मरने के लिए तयार है इसमें कितनी हक्किकत है इसका पता लगाई है प्राइवेट में एक बात और पब्लिक में दूसरी बात करने की आदत मुझ में नहीं है उस रोज तु बच गया था और सर जुका के मार खले नहीं तो मरने तक मारूगा अगर पंगा लेना चाहा तो मामला दर्ज कर दूगा कि पुलिस को मारा है कैद में मरोगे माधूरे के महबबत के लिए अगर उपर वले ने माथे पर मरना लिखा है तो मर चाओंगा दम है तो मारो इंस्पेक्टर जा ले लो इसकी इसकी बातों में कितनी अक्किकत है मेरी बेटी भी देख लेगी शुरू किजिए नहीं रावो को मत मारो चलो यह से मारो ब्रावो और चुर के मारो को यह सिर आने ओटी इसकी बाता। इसको चांद से मारोगे क्या अगर इससे कुछ हुआ तो यहांगी सारी आवाम को लेकर सीधा एसेंबली पहुंच जाओंगा सीधी तरह इसे अस्पतार लेकर जाओ क्यों ली सरया मेरी इससे निलाम करने के लिए तुझे पाल पोसकर इतना बड़ा किया था बत्ती सी तोड़ दूगी तेरी हलो हां डॉक्टर साब बोलिए अच्छा एक मिनट उस रामू को अस्पताल में दाखिल करवाया है इलाज करूं या नहीं डॉक्टर पूछ रहे हैं वो मर गया तो मुर्दा घर के पैसे भी नहीं दूगी क्या दो मैडम की बात सुली ना तुमने रहने दो फॉन मत रखना रख दो रामू को कुछ हो गया तो क्या होगा मालू मैं अखिर क्या होगा नगर पालिका की वैन आकर उसकी लाश को ले जाएगी उसी वैन में आपकी बेटी की भी लाश चाहेंगी हाम्श , क्योड़ी मुझे दंकी दे रही है। जान से माड डालूँगी मालूम होता है तिरा दिमाग खराब हो गया है एक ड्राइवर से महबत करके दीवानी की तरह कुछ भी बकी जारी है यह क्या आवस उची कैसे हो गई रामू को कुछ हो गया तो हाथ भी उचा होगा है अस्पताल में फोन करो करो न हलो डॉक्टर राव बोल रहा हूँ मैं माधुर ग्रूप अप कमपनीस का चेयर्मेन बोल रहा हूँ ओ चामुंडेश्वरी जी के पती नहीं चामुंडी मेरी पत्नी है चामुंडी मेरे घर में रहती है मैं उसके घर में नहीं रहता आपके अस्पताल में जो लड़का है वो मेरा आदमी है जितने भी पैसे खार्च हो मैं आदा करूँगा अच्छे से देख बाल करना समझ गया है अच्छे सर आप पागल हो गए है क्या शट आप पागल तुम हो गई हो दोलत का पागल पन, शोरत का पागल पन उस पागल पन में अंदी होकर इंसानियत भी भूल गई हो तुम उसके इलाज की कोई ज़रूरत नहीं है आखिर कर वो हमारे घर का एक मुलाजिम है वो सिर्थ तुमारा मुलाजिम नहीं है उसे अवारा क्या रिष्टा है है रिष्टा है रूह का रिष्टा इस बात को हमेशा याद रखना इस तरफ मैं हूँ उस तरफ कौन है बाबुजी चमुन्टिश्वरी क्यो रोर यू बेटा क्या हुआ अबे हट अरे तुमसे नहीं बेटी सामने वाले को रोलाना चाहिए हमें नहीं रोला चाहिए आखिर क्या हुआ यह बताओ आपकी नातिन हमारे घर के ड्राइवर से महबत करती है आपके दामाजी ने भी उसकी हिमायत की है जित्तकी में पहली दवा जुबान खोली है उन्होंने मुठी में मसाल दूँगा उस ड्राइवर के बच्चे को तुम हिम्मत रखो बेटी तुम उस तरफ फोन रखो मैं इस तरफ गाड़ी में बैखता हूँ अब जी बेटी बादरी भाग गई या मर गई अपनी ड्रैडी के साथ अस्पिताल गई है उसे देखने के लिए अगर एक भी बचा तो समझो मैं अपने बाप के उलाद नहीं तकलीफ उठाने के ज़रुवत नहीं है वह खुद आ चुका कहां है एक तो उसके लिए अस्पिताल जाकर गल्ती की उपर से उसे घर भी ले आई इडिया अंदर चल इसे ले जाकर कमरे में बन करें ले जाओ ले जाओ नहीं छोड़ा मुझे छोड़ा मुझे तुम्हारे और मेरे दर्मिया कोई जगडा नहीं है जो हाथ मीचे नहीं करेगा उसका हाथ नहीं रहेगा ओस आदमी के तुम पांच बेटे मेरे हाथों की पांच उंगलियों की तरह हो मुठ्टी में तुझे मसाल दुगा अपनी चोटी उंगली से मैं तुझे चीर कर रख दूँगा कोली डंडा खेलनी को मरें इस बच्चे की यह हमें नहीं जानता खतम कर दूँगा उंगली पर लट्टू चलाने वाले का खेल देखना चाहते हो बच्पन में ही उंगली पर पहाड उठाकर करिश्मा दिखाया था श्री कृष्ण ने आज वही करिश्मा मैं दिखाऊंगा क्यों बे पैसो के लिए तू यहां पर आया है हमारी भान जी की खूपशूर्थी को देखकर लूटने आया है या जैदात को देखकर जाल बिछाने आया है तुने जो हरकत की है उस के लिए हमारी बेहन के कद्मों में गिर कर माफी मांग नहीं तो देख तेरा मैं चा करने वाला हूँ मैं यह देखने नहीं आया है कि तुम क्या करोगे शुब महुरत निकल्वाने आया हूँ यह मुरत तो निकलेगा तुहारी मौत का ये मौत होती कैसी है तुम्हारी आखों में जो काफ में जरा रहा है वैसी होती है या गले में अटकी हुई तुम्हारी बातों की तरह होती है है, मौत से रूबरू होना ही अगर तेरी आखरे खुआश है तो तेरी जान लेने के लिए इस तरफ मैं हूँ तेरी जान की इफाज़त करने के लिए उस तरफ कौने बता? मैं हूँ ये ये तेरा पोता है? यानि मुझसे बदला लेने के लिए तुने इसे पाल पोस्कर बढ़ा किया है? मैं इसके दिल में बदले की आग जलाता तो अब तक तेरे बेटों में आधे मर चुके होते इसे बच्पन से प्यार करना सिखाया है मैंने अनप्रशन के रोज इसने कलम नहीं पकड़ी, चाकू पकड़ा था इसने चाकू पकड़ा तो क्या लगता है? हमारी धोती खुल जाएगी? धोती नहीं खुलेगी, ये तुमारी जान ले लेगा अहा, तो इतना मर्ध है तेरा पोता? ये अपनी नातिन से पूछ लो खामोश, इस देलीज को पार करके मेरी नातिन को ले जाने की मरदानगी है तुझ बे? ले जाने के लिए ही तो आये हैं पानुओं ने बारे साल वनवास और एक साल अग्यात्वास किया था मैं और मेरा पोता तेरे साल का अग्यात्वास कर चुके हैं वो लोग राज्य के लिए आये थे, मैं रानी के लिए आया हूँ रानी के लिए राज्या आता है, ना कि तुच्चे से नोकर किस हग से मेरी बीटी का हाथ मांगने आए हो अंजाने में ना तो मैंने इस घर में कदम रखा है नहीं अंजाने में माधुरी को लेने आया हूँ तो क्या ले जाएगा बे इस तरफ से लड़की उस तरफ जाते जाते लाशे भी जाएंगी तुम सिर्फ तरफ के बारे में ही जानते हो मैंने डिसाइड करने वाली फैमिली में जनम लिया है आज तक तुम्हारे सामने आग्या करी रामु की तरह घूंता रहा लेकिन हकीकत में मैं दिल में आग को दबा कर रखने वाला अगने पुत्र हूँ माधूरे सिर्फ मेरी है अगर किसीने ना कहा तो गले की नसों को काट कर रख दूँगा अगर किसीने रोकने की कोशिश की तो जान भी ले सकता हो बारा तारीक को एकादसी है उस रोज आकर सब के सामने शादी करूँगा सुनो तोम लोग पुलिस को बुलवा लो या फिर मिलिटर को बुलवा लो आए आंधे की मानिंद आऊँगा और तूफान की मानिंद ले जाऊँगा चलिए दाबैश मेरे बेटे थेरा साल के बाद वो बुढ़ा क्यूं आया ये भी नहीं समझी तुम माधुरी को कहीं भेजोगी हर जीज नहीं उसी बारह तारिख को हमारे गाव में हमारे घर में मेरी नातिन की शादी मिनिस्टर साहब के बेटे से होगी माधुरी का दिल बदल कर उसे शादी के लिए राजी करवाना सुनो, इससे पहले कि वो भूख हर्टाल करके मरने की कोशिश करें, उसे खाना खिलो अचाना कहा जाने की तैयारी है मेरे गाओ किसलिए? मिनिस्टर साब के बेटे के साथ मेरे गाओ में मादूर की शादी करवाएंगे पिता जी ने ऐसा कहा है सुना नहीं? मुझे ऐसी बाते सुनाएं नहीं पड़ती शादी में आप भी आ रहे हैं नहीं आओंगा नहीं आएंगे तब भी शादी नहीं रुकेगी अगर आएंगे तो मादूर के पिता बनकर शादी के मंड़प में बैठ सकते हैं नहीं तो सिर्फ दावतनामा में ही रहेगा आपका नाम टिकट प्लीज यह क्या वही टिकट है तीसरा कहा है मैं और मेरा पोता दो ही तो है लेकिन उस लड़की नहीं कहा कि आपके साथ है वो यह क्या है सब लोग हमें ही देख रहे हैं अपनी सीप पर जाकर बैठो मतलब मैंने जो वादा किया है वो निभान ही पाऊंगा यही समझ रही हो ना मैं ऐसा कुछ नहीं समझ रही हुझे पूरा यकीन है मेरी बात मानों मैं यह चैन खेचता हूं तूम उतर जाना खेचने से पहले ही मैं ट्रेन से कूछ जाओंगी ऐसा मत कहा मंदर के ऊपर से कूदने वाली के लिए चलती ट्रेन से कूदना कोई बड़ी बात नहीं है आई लाइक दिस तुम्हारा टिकेट में ले चुका हूं बेटी फाइन भर के यह ट्रेन लेटी है स्टेशन पर रुकि बिना सिधा यहां कर रुकती तो कितना अचा होता हूं आखरी मरतबा आपसे पूछ रहीं आप आएंगी या नहीं तुम्हें एक लाख बार बुलाओगी तो भी नहीं आओंगा मैं फो छोड़ना इन है कुछ लोग बात समझना नहीं चाहते तो क्या करें दमाजी बात में आएंगे पहले लड़की को लेकर आओ माधुरी को ले आओ तुम दोनों हाथ हिलाते हुए आ रही हो माधुरी कहा है नहीं है क्या हुआ रहे थी कि राम के साथ नहीं भेजेंगे तो मर जाओंगी इसलिए पीछे के दर्वासचे भेज दिया माने दो बेटी खांदान की इजट में मिलाने वाले का मरना ही बैतर है तेरह साल बनवास करके आए थे ना अब कहां तलाशें यह उन तीनों को बोलिए मैं पता लगाती हूं रहेम करके सब लोग थोड़ी दर खामोश रहिए महादूरी को वो लोग कहां लेकर गये हैं बने की कोशिश मत कीचिये मुझे पागल बनाकर उस बुड़े से हाथ मिलाकर रामु को घर में लाकर रखवाया था ना आपने है ना ना कहो तो तुम क्या मान जाओगी मुझे जो जवाब चाहिए वो यह नहीं है मादूरी को वो लो कहां लेकर गये यह बताए बतादू तो तुम्हारे घर में कोई मर्द है जो उसे वापस ला सके जरूर लेकर आएंगे बताए तीदी रूख जाओ अब वाकिफ है मेरी प पसंद करूंगी नहीं बताए तो ती जान दे लूँगी बताए यह प्रभावादी आ रही हूं क्या बैते बेटी तुम मायूस क्यों हो यह कौने मालूम है एमारो मतलब कलेक्टर के बाद जो कलेक्टर है उतना बड़ा हम सब है ना डरने की कोई बात नहीं तुम खुश रहो बेटी हम है ना अंदर जाकर आराम करो रामू मैंने तुम्हें परिशान कर दिया ना नहीं जितने हिमत से मैंने हमारी शादी की बाद तुम्हारी मां से की थी उतने हिमत से तुम भी मेरे लिए अपनों को छोड़ कर आई हो मैं रुक्मनी हूँ और तुम माधुरे बहाप्रे बड़ा मुश्किल नाम है तुम्हारा ऐसा नाम क्यों रखा रामू ने कहा था मेरे पसंद की चीज लाएगा क्या लेकर आएगा वो रामू तुम्हें इतना पसंद है पसंद नहीं होता तो यहां तक क्यों आती इतना पसंद है पहले इतना बार में इतना और आप इतना शिफ्रम्भू शिफ्रम्भू हो की नहीं मेरे रामू के लिए मैं स्टेशन गई थी तो रामू के साथ एक छोक्री भी आटपकी उसे देखने से दिल जल रहा है तुम्हें भी गुसा हो रहा है ना तो पहले उसे जाके डस लो दान तूट जया तो कोई परवाने में दूसरी बनवा दूंगी बस जाके डस लो देखो समहल कर हमेशा उस लड़की के साथ मेरा रामू भी रहता है रामू साथ हो तुसे मत दसना परना मेरा रामू तुम्हें खतम कर देगा कि मोतिया अब तक यहीं बैठा है हमारा जो पंदर एकड़ का खेत है वहां काम का पहाड़ खड़ा है जा शुक्रिया नहीं अगर कोई बीच में आ तो काट के रख दूंगा अबे तू क्या काटेगा सबकी अर्थी निकल जाएगी यहां से निकल जाएंगे जब तक मुझ में जान है तब तक ऐसा नहीं होगा तो तुम्हारी जान निकाल कर ले जाएंगे हम लोग प्रभा बेटी कि अधर अंदर जो अंधर जो अधर अधर मेरे तादा पर किसी की नजर भी पढ़ती है तो मैं खामूश नहीं रहता अगर किसी ने उन्हें कोशिश की तो उसके टुकड़े टुकड़े कर दूंगा है मेरी पांचों उगलियां अगर मोठी बन जाए तो जानते हो क्या होगा कि अच्छा एक जानते हो जानते हो क्या हो अधर है कर नचंध मोर्ण धार नह रगां डंध उन् मत बाला जद्ट कर दो कर मा treaty अँगा कर दो फिले हो रोगे को दोर जवाल Credit चो कि कर दो को हो बद्द दौरी गुरा थम आ09 कर दो दो Hai जोईंध अद गुंद को दोल सादान दोके, भण इन्हाद अरी दोर्ट्ट मजग वर्माड़्ट तर्लबफ ग्यादी है अ लैरा इखनु़ कर दो हैं लैरा है उ ृष्टाव भीर है खिए है ले एड़ीन है fact अ मीनि कलो है प्लाव अ मीर इखनु धक कर दो यह पर खिरो ऺटे लो फिघए ब коммент残 खिर गब खिर्दे उम कर दो boost को यहानं. लोगा, है वहाँन हुआज यहाँ! कट बचिस्टी है आफ करट ए्यार से तेन लग्यार किसादी आजूए एक सकाह barking है एक समौजड पिजाई एकसे इए पड़ी आगो हम भिए पड़ी एक सौ पड़ी आगो हम आगई प्रूशल ओडु़ हम और पड़ zoo मुझे मत मारू, मुझे मक्ष दो चीक मत, नहीं मारूँगा ए, तुम लोग मेरी माधूरी के मामा हूँ हमारी शादी के वक्त आशिर्वाद देने के लिए तुम्हें चीना पड़ेगा अभी अपने भाईयों को यहां से ले जाओ दफाओ जाओ, जाओ सुनाओ जब अगली मरतबह आओगे, तो कफन साथ लेकर आना तब शायद तक तीर साथ ना दे दफाओ जाओ सब लोग अच्छी तरह से सिकाई करवालो क्यों डॉक्टर? क्या लगा रहे हो? मरदानगी बढ़ाने के अगर कोई दवाई हो तो हमारे इन पाचो बेटों को दे देना ये चपिदा जी, एक मरतबह उसके हाथों से मार खाने से हमारी मरदानगी चरी नहीं वो हमारे हाथ जरूर आएगा, हम उसके टुकले टुकले कर डालेगे नहीं बाबुजी, पहले ही वो आपकी हटी बसली तोड़ चुका है, उससे पंगा लोगे तुम मेरी तरह बन जाओगे अवे हट ये मिनिस्टर इस वक्त क्यां क्यों आ रहा, किसने बुलाए बेटी से? मैंने क्या जरूरत थी, पहले से ही हम लोग मुसीबत में है नमस्तर, आहिए नमस्ते मंत्री जी नमस्ते, नमस्ते, नमस्ते मालूम होता है, ज्यादा चोट लगी है बच्चे ने खूब मरामत की है साहब उपर से बच्चा नजर आता है, लेकिन अंदर से पूरी ताकत है उसमें ये तो तुमारा किया करा है मैं तुमारे आंगान में हूँ लेकिन मेरी हुकूमत मेरी मुठी में है जब सत्ता हाथ में है तो हाथ याख लेने की क्या जरूँ है माफ कीजिगा मेरे पास यह कानूनी पॉइंट उससे हमला कीजिए कि आई यह मैडम कि कलेक्टर साहिब आ रही है नमस्ते मैडम नमस्कार यहां रामचंद्र जी कौन है मैं हूँ मिस्टर शीवराम कृष्ण मैं हूँ नमस्ते नमस्कार आप दोनों पर अगवा करने का मामला दर्ज हुआ है किस ने किया है मैंने मेरी बेटी मादुरी नाबालिक है बारा तारिक की सुबत 10 बजे ही वो बालिक हो जाएगी लड़की को धोके से यहां तुम लोग लेकर आयो इसलिए मैंने तुम लोगों पर केस किया है मादुरी अपनी मर्जी से हमारे घर आई है आप मुझरिम के परिवार वाले हैं आपके गवाही नहीं माने जाएगी नहीं मानेगी तो कैसे चलेगा वो खुद हमारे साथ आई थी नहीं तो जान देने की धमकी दे रही थी तुम ना बालिको, तुम्हारी गवाई भी नहीं चलेगी तो मेरी बात मानेगी क्या कलेक्टर सहीबा आप इस लड़की का बाप हो और इस लड़की की मा का शाहर मैं और मेरी बेटी मेरे दोस्त के घार आए हैं इसमें किसी की जबरदस्ती नहीं है जूट है ये जो ये कहते हैं उसे आप जूट कहती हैं और जो आप कहती हैं उसे ये जूट कह रहे हैं कलेक्टर सहीबा इस लड़की पर मा का जितना हाग है उतना पिता का भी है मेजर होने तर सरकाई नौकर होने के नाते ये मेरे घर पर ही रहेगी अच्छा तुम्हें हमारी बेटी को अपने घर में रखकर खयाल अखने की कोई जरूरत नहीं हम नहीं मानेंगे सुनिए कलेक्टर साहिबा ये लोग एक दूसरे करिश्चेदार है अगर माधुरी को यहां रखेंगे तो उसका ब्रेन वाश करके रख देंगे हमारे साथ भेज़ दिजिए मैं नहीं जाओंगी यहीं रहूंगी एए कैसे रहेगी यहां नहीं रह सकती यहां रहने से क्या होगा मैं हो ना उसका पिता माधुरी आपके साथ नहीं मेरे साथ प्रश्चेदार शुजाएगा ओके-ओके आपकी लड़की बालिग होने तक सरकारी देखरेख में रहेगी और उसके बाद मैडब उसके बाद वो जिसके पास जाना चाहेगी वो जा सकती है चलो माधुरी कि माधुरी तुम अंदर चाओ सब लोग गौर से सुनिये वो इस महिने की बारा तारीक तक सरकारी देखरेख में रहेगी आप मेंसे किसी को भी उससे बात करनी की इजाज़त नहीं है जरूरी काम हो तो सी आई बैनर जी मुझे एक्तिला करेंगे मैं पर्मिशन दूँगी तो आप उससे मिल सकते हैं खाना वगरा सरकार मोहिया कराएगी मिस्टर बैनर जी कहीं भी कोई भी गड़बड़ी हुई तो आपकी जवाबदारी होगी समझे अपना नाम बताईए विजय चामुंदेश्वरी का पती लोगी ने विजय चामुंदेश्वरी के पती के तौर पर ही जानते हैं ऐसा ही कहीं देखे पंडिजी मुझे आपका नाम नहीं मालूम यहाँ पर सबसे महंगी पूजा कौन सी है इस पूजा को जरा विराम दो हमारी पूजा शुरू करो चाहिए तो हजार दो हजार जादा लेलो उस तरफ सौ नारियल तोड़ोगे तो इस तरफ हजार नारियल तोड़ देना उस तरफ लाग फूलों की पूजा करोगे तो इस तरफ करोडों फूलों की पूजा करना अगर नहीं किया न यह कौन सा मंदिर है प्रमक मार दिया तो रमाले में गिरोगे क्या करोगी कितना खर्च करोगी तुम्हारी मर्जि मेरी माधूरी का मन बदल कर मेरे पास वापसाना होगा रुपे फैकने से बदल जाने के लिए मंदर में रिष्वत लेने वाले अफसर नहीं है मेडम हम सबका पालन करके हमारी तकदिर बदलने वाले भगवान है पंडिल जी आप चाहें जिसके लिए जो भी पूजा कीजी हमें इतराज नहीं माधूरी घर की बवबन कर हमारे घर में कदम रखे यही हमारी खाईश है ना ममकिन चाहूं तो अपनी तकदिर बदल कर अपनी माधूरी को अपने साथ ले जाओं सासुमा क्यों टेंचन लेकर बेवजा बीपी बड़ा रही है कल सुभा आपकी माधूरी मेरे साथ होगी ये भी यकीनी है और एक साल के अंदर आप नानी बन जाएंगी ये भी यकीनी है जाकर बच्चे की देखभाल करने के प्रैक्टिस केजिए चाहिए सासुमा देखभाल करना हमें न सिखा तुझे खटमल की तरह मसल के रग दूगा अपनी आवाज उची मत कर उम्र कम हो जाएगी तुम्हारे चीखने से डर कर भागने वाला नामर्द नहीं हो मार्ध हूँ जान ले अगर इस शिवराम कृष्ण के हाथों की ताकत जानना चाता है तो जिस डॉक्टर ने तेरे बेटों का इलाज किया था उससे पूछ ले बता देगा ए रामू तेरा इलाका है इसलिए जोश में होश हो रहा है नौकर बनकर हमारे घर में आकर चोरी से मेरी माधूरी को ले गया और तुम मुझे आजमाईश देता है तू नहीं रे आजमाईश देने वाली मैं हूँ जिसे मैं चाहती हूँ और तूने जो मूरत निका रहा है उसी मैं अपनी मादूरी की शादी करवा कर रहा होगी येस, आई विल डू इट, आई विल डू इट बेटी, चामुंडी, क्या हुआ बेटी, चामुंडी, क्या हुआ तुम्हें पिता जी अगर मेरी बेटी को कुछ हुआ, तो याद रखना तुम्हारे गाओं पर मैं विजली बरसा दूगा, मा कसम तुम्हारे पूरे गाओं को शम्शान बना कर रख दूगा, हाँ इंस्पेक्टर साब, मेरी मॉम को दिल का दौरा पड़ा है, मुझे अपनी मॉम को देखना है, मुझे चाने दीजिए कलेक्टर से इजाज़त लेनी पड़ेगी फोन करके इजाज़त ले लीजिए देखिया मेडम, मैं इजाज़त नहीं ले सकता, माप कीजिए अगर इस तर्मिया मेरी मॉम को कुछ हो गया, तो मैं कलेक्टर से शिकायत कर दूँगी कि मेरी इजाज़त मांगने के बावजोद आपने मुझे नहीं भेजा ये क्या, मुझे जो तर्की बानी चाहिए वो आप सुझा रही है हलो अस्पतार में दाखिर हुए, ये उनसे मिलना चाहती है ये सच है जी मेडम, उनके सारी रिष्टदार गय है, कह रहे हैं सीरियस है ठीक है, सिकुरिटी के साथ उस लड़की खो ले जा, और वापस आते हैं मुझे फोन करके बताना ओके मेडम, नमस्ते मेडम, चलो चलते हैं यहां क्यों रोका, तुम्हें किसने मारा, राम किशने चलोश चलोश खुम्हें ऑड़की यहां किशने आरोग, है, है कहां गायब हो गेते, तुम्हारे लिए अस्पताल में फोन किया था रास्ते में शिवराम किष्ण ने हमला किया मेडम, हम सब के खूट पिटाई किया, और माधुरी को लें किया वाकई, तुम्हारे पास रिवॉल्वर है न, गोली कहीं माधुरी को न लग जा, इसलिए हम डर गया थे मेडम ओ, I see, B.I.G. साहब मिस्टर बैनर जी और इन सभी को सस्पेंट कर दीजे यह ना इंसाफी है मेडम, हम अपनी जान पर के खूट क्या-क्या, माधुरी को बचाया? नहीं मेडम, शिवराम किष्ण ने… माधुरी मेरी सासुमा से क्या मिलेगा? क्या दिल्ले में साइट मिलेगी? या पूरे में फामाउस मिलेगा? या फिर हैदराबाद में प्लॉट? ऐसा कुछ भी आसिल नहीं होगा बारा तारीक को हमारी शादी है, पेट भर कर खाना खाकर जाईए, इजाज़त दीजिए इतना ड्रामा प्री माधुरी के लिए किया था, फिर भी उसे आप लोग यहां तक नहीं लापाए अरे बापरी, ओई मा, जोर से बारिश हो रही है, अफिर जवान चोकरा ना जाने क्या करेंगे? वह रामु एमारो दफ्तर के बाहर खड़ा होकर आपकी कमर को देख रहा था और मेरा सर लट्टू की तरह घूम रहा था और नाच रहा था और बीटियरानी तीछी नेजर से देखकर अंदर भाग गई, तब से मैं परिशान हो रहा हूँ कि इतनी रफ्तार क्यों? मालकिन अभी अभी तुमने क्या कहा? मैंने तो कुछ नहीं कहा मालकिन, मैं तो भी रसोई घर से आ रहा हूँ मालूम होता है आपको कुछ ऐसे विसे ख्याल आ रहे हैं, यह लीजिए काफी पीके खुद कुद ताजा कर लीजिए खामुशू चाओ, चलो चाओ मेरे पढ़ाई, मेरे शादी, सब मौम की मर्जी सही होगी मुझे माधुरी से थोड़ी बातें करनी है बेशक करी है शुक्रिया बेटी माधुरी उस रूस तुम जान बुशकर हमारे साट ट्रेन में आ गई आज हमें तुम ठुकरा कर चली जा रही हो उस रोज तुम क्यों आये थी, ये नहीं पूछा आज तुम हमें क्यों छूड़ कर जारी हो मैं ये भी नहीं पूछ रहा हूं बेटी दादाजी देखो बेटी, मेरी आखो में दिखकर बोलने का अगर दिल ना करें तो उसके दिल पर दिखकर बोलें हम तुम्हें अच्छे नहीं लगते, अपनी मा के साथ चली जाओगी, चली जाओगी, कलेक्टर साहिवा, बारा तारीख को एक आदसी है, उस रोज मिनिस्टर साहब के बेटे से मेरी बेटी की शादी है, अब जरूर आईएगा, जी अच्छा, चलो बेटी, परमिश्वर साहब जी, अगर आप भी चलेंगी, तो अपने दामाद के पैर्द हो सकते हैं, दादा जी, ये क्या दादा जी, आप रो रहे हैं, नहीं बेटा, मैं रो नहीं रहा हूँ, नहीं दादाची, दिल की बात आप बेशक मुझसे ना बता हैं, लेकिन आखे मुझे बता रही हैं, जब से मैं पैदा हुआ हूँ, तब से आपकी आँखों में आँशू कभी नहीं देखे, आपकी आँखों में आशू आए, तो उनकी जान ले लूगा, जान ले लूगा मैं! रामो बेटा, तुमारे जोश से मैं वाकिफ हूँ, इसलिए माधुरी को आग से नहीं प्यार से जीतने के लिए कहा था, मना किया तो भी पीशे आने वाली नहीं, आज ऐसा क्यों किया यही सोच रहा था बेटा, मैं यही सोच रहा था! अगर कहती की तुमारे साथ रहोंगी, तो तनहा पूरी दुनिया से लड़कर, उसे आपके सामने लाकर खड़ा करता, कहती थी प्यार के लिए मैं मरने को तयार हूँ, लेकिन हम मा के साथ चली गई, चली गई, चली गई, चली गई, चोड़कर चली गई, जो वादा नहीं निभा सकते हैं ऐसे लोगों के लिए हम क्यों मायूस हो दादा जी नहीं बेटा आप मायूस नहीं होगा बाबुची सुबह से आपने कुछ नहीं खाया थोड़ा से दोप दिलीजे नहीं बहुत ले जाओ हुआ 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 दादाजी मेरे आंसु पोच कर तू यहां रो रहा है माधुरी गौपनी बहु बनाने की मेरे माधा पिता की खोहिश थे ना मेरे शादी नहीं होगी यह सोच कर स्वार्ग में उदोनों कैसे होंगे यह सोच कर आसु आ गए दादाजी कहा था ना पैसे दोंगी ले लो रहने दो बेटी तुम्हारी महबत इतनी सची है मुझे मालूम नहीं था थोड़ा सा चावल दे तो उसमें हल्दी मिलाकर उसी का अक्षद बनाकर आशिरवात दोंगी माधुरी से मिली थी यह बात किसी से मत गया वापरे किसी से नहीं कहोंगी क्या तुम माधुरी से मिलने गई थी कब गई थी तुम से पूछ रहा हूं मैं गई थी या नहीं गई थी कब गई थी क्या हुआ वहां मैं तुछ से पूछ रहा हूं मुझे बगर क्यों गई थी क्या बात है क्या हुआ बाभुजी यह माधुरी से मिलने गई थी क्या हुआ पूछा तो बता नहीं रही है तुम पार्वती तुम घर घर जाकर जोतिश बताती हो ना हाकिकत बता दू बताओ काली मा की कसम खाकर कहती हुँ दुर्गा मा की कसम खाकर कहती हुँ संतोशी मा की कसम खाकर कहती हुँ बोली भाली हमारी रुकमणी बेटी अपने रामु को तनमन से महबत कर बैठी बड़ी मिन्नते मांगी थी पूजा पाठ करवाया था बेचारी को ना मालूम किसकी नजर लग बैठी भगवान जाने अचानक जाने कहां से एक सौतन आठप की देर की तो रामु हाथ से निकल जाएगा अपने दिल की बात बता दे बेटी उसे समझा बुचा कर सब दुरुस्त कर दूँगी आज तक में कोई शर्ट नहीं हारी रंगोली के मुकाबले में मैं अबल आती गुड़े गुड़िया का खेल में मैं ही अबल आती साब सेड़ी के खेल में साब डसे बिना कितनी मर्दवा सिर्ड़ी चड़ गई थी लिसा मुझ से क्यों बोल रही हो मेरे रामू को तुम छे मै वाली कहके चिड़ाते रहते हैं जब इसे मालूम हुआ कि इसकी शादी रामू से नहीं होगी तो कनेर का फल तोड़ कर लाई तुम्हारी परवरी शेहर में हुई है तुम्हें नहीं मालूम कनेर को पीस कर खाने से मर जाते हैं बेटी रो मत ये शर्ट में तुम ही जीतोगी तुम्हारा रामू तुम्हें ही मिलेगा सच कुसम से तुम कितनी अच्छी हो अरे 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 कहां जा रही हो तुम्हें डसने के लिए शुशंभू से कह कर आई थी जल्द बाजी में आज रात को आगर गहें डस ना ले जाकर मादरी हमारी अपनी है उससे मत डसना ऐसा कह दूंगी का की मा मैंने तुम्हारी माने कभी कहा था कि तुम्हारी शादी राम्भू से कराएंगे दादा जी ने कहा था तो अग्या राम्भू ने कहा था यह मेरा बेटा है यह मेरी बहु है रामो के माता पिता उनकी आखरी खाईश क्या थी मालू में बेटी दादा जी दादा जी मुझा खतम हो तक खाना नहीं खा सकते क्या क्यों बेटी बहुत भूग लग रही है दादा जी थोड़ी देर में श्री रामचंद और सीता मा की शादी हो जाएगी उसके बाद सब मिलकर बढ़िया खाना खाएंगे क्या है क्या रामो पूजा खता मोने तक हम कुछ नहीं खा सकते यहीं पर बैठी रहो मापिता जी की तरह पूजा करते हैं लेकिन मेरे गले में मंगल सुत्र नहीं है ना मामा मुझे भी ऐसा ही मंगल सुत्र दोना मादरी के गले में डाल कर पूजा करूंगा मैंने जिस तरह मंगल सुत पहना कर तुमारी मा से शादी की थी उसी तेरे तुम माधुरी से शादी करोगे तो तुम दोनों मिलकर पूजा कर सकोगे शर्मियाती बेवकुफ कहीं कि वो शैतानी इस तरह पहना रहा है और तुम आँखे फाड़ कर क्या देख रही है निकाल देख इसे क्यों रहे मुझ पर हाथ उठाता है चामुनेश्वरी ये इसका किया काम नहीं है बेटी स्री रामचंडर जी नहीं से ये काम करवाया है उस तो भगवान के सामने रस्म अदा होगी बंद करो यह बखवास नीचे तोड़ने वाले नारियल को सर पर फोड़ोगे तो सर फट जाएगा पंडी जी बच्ची के गले से मंगल सुत्र निकाल कर पशपती जी औरत के गले में जो मंगल सुत्र होता है उसे बस एक ही बार निकालते हैं इतनी पवित्र जगे पर ऐसी अशुब बात मत कीजिए तुम लग यहां शुब अशुब की बाते कर रहे हो हमारी बेटी के मुस्तक्विल के बारे में सोचा है सबका मुस्तक्विल रोशनों यही खाईश है हमारी उसके लिए क्या करें बूलिए और क्या कर अब यह लड़का बड़ा होगा तो पैरों के धूल जाड़ने की तरह हमारी बेटी को भी जाड़ देगा तो इसका क्या होगा इसी लिए यह जो भी हुआ उसे भगवान को साक्षी मान कर हुआ ऐसा आप लोग जो बोल रहे ना इसी वजह से अपनी सारी जायदाद हमारी को बेटी के नाम कर देंगे तब हम सोचेंगे कि उसने जो मंगल सुत्र पहना है वो कच्छा है यह पक्का है मतलब तुम्हें रिष्टों से भी ज़्यादा जायदाद बहुत प्यारी है सुनिये, हमारा सब कुछ हमारा बेटा है, मादरे हमारे घर की बहु बनेगी, इससे ज़्यादा क्या चाहिए? बाबु जी, ये मंगल सुत्र हमेशा इसके गले में रहे, ऐसा अशिरवार दीजे मुझे जो कुछ आप कहेंगे, हम वही करेंगे ये क्या पिता जी, वो लोग वहाँ पर इतना बड़ा ड्रामा कर रहे है, डोकुमेंट हाथ में मिल जाने से, क्या हम करोड़ पात ही बन जाएंगे? अरे कुछ भी कहो, इतने से बच्चे ने बहन पर हाथ उठाये तो मिरी जान चली गई ये क्या पिता जी, कुछ बोलते क्यों नहीं है? जरूर बोलूँगा, मैंने पांच बेटों को पैदा किया है, फिर भी मुझे ही सोचना पड़ रहा है अच्छा, आज रात को रत कितने बज़े निकलने वाला है? क्यो नारियल मंगवाना है पिता जी? आज रात को नारियल नहीं फटेंगे, सर फटेंगे आज रात को नारियल नहीं फटेंगे आज राबो बेटे, बाबुजी राबो, राबो बेटे, आज़ो इदना इस पिता जी, नहीं फटेंगे, अरे यह क्या हो गया बाबुजी उटो है बाबुजी, इन दे में बाबुजी, मेरी राबो की शादी, माधरी से बेचारे रत खीच रहे थे लेकिन इसी बीच भगवान ने इनकी जान खीच ली अब इसे कि खीच रहे हैं भगवान ने वारा बेचं़ता करक्ता कर्मा ने खीच बभाएंग मॉषि सुन राम चंद्रा राओ अपनी जिस से तुने जो शादी करवाई है उसकी वज़े से मेरा भाई मारा गया इसके बहुता पिता भी मर गए इसलिए इसलिए बाबुजी आप चिंता मत कीजिए मैंने वक्ये से बात किये कि हम आपको जल्दी छुड़वा लेंगे नजरों के सामने बेटा और बहु मर गे वो सहलिया मैंने इससे बड़ी सजा क्या होगी खांदान का सिर्फ यही एक चिराग है इसके मुस्तक्बिल की ही मुझे फिक्र है मायूस ना हो यह उन लोगों से दूर ले जाकर उसकी परवरिश करने के लिए मैं भाई साब से कहतूँगा हाँ बाबू जी उसकी परवरिश मेरे पास ही होगी अब मैं खुश हूँ इसका क्या करूं ददा जी जब तुमने माधुर के गले में पहनाया तब तुमने साथ फेरे नहीं लिये थे मेरे साथ जो भी नाइंसाफी करेगा उसे दसने के लिए शूष रम्मू से कहती थी लेकिन अब तुम दोनों को अलग किया है इसलिए खुद को डसने के लिए कहूंगी मेरी महबबत के लिए जाहन तक देने के लिए तयार हूँ यह मुझे नहीं मालम धरुक में नहीं इस चनम मैं माबापकी खौहिश पूरी करने वाला बेटा ही बना रहूंगा अगर अगला चनम हुआ तो तुम से शादी करने के लिए उस भगवान से मैं प्राथना करूंगा क्यों रहे एक तरफ शादी का वक्त हो रहा है और दूसरी तरफ तुर रास्ता क्यों नहीं आप रहा है बड़े बाबुजी ऐसा नहीं सोच रहें जी वो लड़का गनेश जी के चुहे की माफिक है किसी भी बिल से निकाले चोटी मार्किन को ले जाका सोच रहे है एक मर्तबा मंगल सूतर पहनने के बाद दूसरा मंगल सूतर नहीं पहना जाता तुम्हारी माने दिल के दौरे का ड्रामा किया था लेकिन मुझे वाकई हो जाएका बैठी तुम्हारी में पहरे पहरे है हु़ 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 है है हु़ terrific हु़ श county gözhanded है है मुझनम वा झाल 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 मादरी झाल मादरी झाल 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 मादर झाल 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 मादरी याल झाल झाल कि मैं अजया हम प्राइब कर शिवार अप्र जजया है